दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं साइंटिफिक रीज़न जानने का ये कि आपके घर में बेबी बॉय है या फिर बेबी गर्ल है। कई बार बहुत सारी धारणाएं पुराने ज़माने से जो चली आ रही हैं वो आप प्रिडिक्शन के लिए इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उसमें आप बहुत बार निराशा हासिल करते हो। जो SYMPTOMS BABY BOY के होते हैं वो कभी-कभार बेबी गर्ल में तब्दील हो जाते हैं और कभी-कभार आप बेबी गर्ल के SYMPTOMS को पहचान लेते हो और बाद में आपको बेबी बॉय होता है। तो आज के इस वीडियो में हम साइंटिफिक एक कारण जानेंगे बेबी बॉय होने का या फिर बेबी गर्ल होने का। ये आपको बहुत ही काम आएगा, बहुत ही नॉलेजेबल वीडियो है। बहुत ही आसान तरीके से आप ये जान सकती हैं कि pregnancy के दौरान आपको क्या होने वाला है, लड़का या फिर लड़की। आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, जो भी पहली बार चैनल को देख रहे हो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑन कर देना ताकि ऐसे ही मोर लेटेस्ट और इन्फॉर्मेशन से भरपूर वीडियो के नोटिफिकेशन आपको प्रतिदिन मिलते रहे। फ्रेंड्स, आइए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, pregnancy के दौरान ऐसे कई सारे SYMPTOMS महसूस होते हैं जो कभी आपको बेबी बॉय की तरफ इशारा करते हैं या फिर बेबी गर्ल की तरफ इशारा करते हैं। लेकिन इन्हीं में से एक SYMPTOMS होता है, एक लक्षण होता है जिसमें आता है फ्रेंड्स मूड स्विंग की परेशानी। मूड स्विंग यानी जिस महिला को pregnancy है उनके मूड में अगर बहुत परिवर्तन आता है, कभी वो चिड़चिड़ी हो जाती हैं, उदास हो जाती हैं, कभी बहुत ज़्यादा खुश महसूस करती हैं, तो इस कंडीशन में कहा जाता है कि उन्हें बेबी गर्ल होने वाली है। और अगर महिला के मूड में कोई भी परिवर्तन नहीं होता है, किसी भी प्रकार का चेंजेस नहीं देखा जाता है, बिल्कुल एक्टिवनेस बनी हुई है, तो इस कंडीशन में बेबी बॉय होता है। इसके पीछे कुछ साइंटिफिक कारण होते हैं। जब आप pregnancy में होते हो आपके शरीर में बहुत सारे हार्मोन का बदलाव होता रहता है और बहुत तेज़ी से होता है, जिस वजह से आपको मूड स्विंग की परेशानी हो जाती है। आपका शरीर पहले से ज़्यादा थका हुआ महसूस करता है। तो फ्रेंड्स, ऐसा आपके साथ हो सकता है, लेकिन पुराने ज़माने से जो मान्यताएं हैं उसके आधार पे ये सारी चीज़ें बताई जाती हैं और ये कभी-कभार हर महिला पे तो नहीं, लेकिन किन्हीं-किन्हीं पे सच भी साबित हो जाती हैं। तो अगर आप बेबी बॉय या बेबी गर्ल का प्रेडिक्शन कर रहे हैं तो आप सेकेंड ट्राइमेस्टर में ऐसा अगर देखते हो pregnancy के दौरान तो बहुत हद तक उम्मीद की जा सकती है कि आपको बेबी गर्ल होगी या फिर बेबी बॉय होगा। फिर भी फ्रेंड्स, इस वीडियो को एक फन एक्टिविटी के जैसे लेना, बेबी बॉय या फिर बेबी गर्ल में डिफरेंस करना इस वीडियो का बिल्कुल भी मोटिव नहीं है। और फ्रेंड्स, अगर आप मेरी एक्सपीरियंस में शेयर करूं तो मुझे कुछ भी मूड स्विंग की परेशानी नहीं थी, मुझे बेबी गर्ल हुई है। तो इसका मतलब ये है कि हर एक महिला पे ये हंड्रेड परसेंट सही नहीं साबित हो सकता है। इसलिए ऐसी कोई भी प्रिडिक्शन करे फ्रेंड्स तो ninety nine point nine percent ही इसे सही माने।
बहुत हद तक पुराने ज़माने से जो धारणाएं हैं वो सही साबित हो जाती हैं और एक्सपीरियंस बेस्ड पे ही ये सारी चीज़ें आपको बताई जाती है। I really hope ये वीडियो आपके लिए बहुत नॉलेजेबल होगी। अगर इस वीडियो को आप देख रहे हैं और अगर आपको कोई भी क्वेरी पूछनी है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं मुझसे। वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना फ्रेंड्स, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर देना। हम फिर से मिलेंगे नई वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। टेक केयर। नमस्कार।